Chhole bhature, ये शब्द सुनकर आपको दिल्ली याद आ गई होगी, क्योंकि दिल्ली से बेहतरीन chole bhature पूरी India में कहीं नहीं मिलते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि chole bhature कोई बहुत पुरानी डिश नहीं है जो 200 से 400 साल से भारतीय खाते आ रहे हैं, बल्कि ये डिश करीब 70 से 80 साल पुरानी ही है। इसकी शुरुआत 1940 में दिल्ली से हुई थी। वैसे इस डिश को Punjabi dish कहा जाता है, लेकिन इसकी शुरुआत 1940 के दशक में दिल्ली से हुई और अब ये भारत की सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली डिश है। वैसे इसकी जो इसको पसंद करने की जो शुरुआत हुई वो अच्छी तरीके से हुई है आज से 20 साल पहले। शुरुआत में सिर्फ दिल्ली या इसके आसपास के इलाकों में ही खाया जाता था, लेकिन आजकल ये नॉर्थ India से लेकर के साउथ India में भी खाने जा, खाया जाने लगा है। उसी तरीके से जिस तरीके से डोसा आजकल एक बेहतरीन वेजिटेरियन डिश के तौर पर सिर्फ सिर्फ साउथ India में नहीं बल्कि नॉर्थ India में देखा जाता है। अभी हाल ही में मैं बैंगलोर में था, एक रेस्टोरेंट में गया तो वहाँ लोगों ने लाइन लगा रखी थी और वे chole bhature का लुत्फ ले रहे थे। मैं दुकानदार के पास गया और मैंने कहा कि आपका ये chole bhature का बिजनेस बैंगलोर में कैसा चल रहा है, क्योंकि मैंने नहीं सोचा था कि बैंगलोर में भी chole bhature को खाने के इतने शौकीन लोग होंगे। तो उन्होंने बड़े खुश अंदाज में बताया कि यहाँ पर इस डिश को सिर्फ नॉर्थ इंडियन ही पसंद नहीं करते बल्कि साउथ इंडियन भी बड़े चाव से खाते हैं। तो एक डिश जिसकी शुरुआत 1940 के दशक में हुई, आज वह भारत की सबसे फेमस डिश बनकर उभरी है। ऐसी ही फूड से रिलेटेड जानकारी लेकर के मैं अक्सर आता रहूँगा। आप मेरे इस चैनल को देखते रहें। इसी के साथ इजाजत लेता हूं आपसे। नमस्कार।